कर्नाटक का चुनाव आज पूरा हो गया। आज शपथ ग्रहण समारोह हुआ और शपथ ग्रहण समारोह के बाद कर्नाटक का चुनाव कंप्लीट। लेकिन इस चुनाव के बाद में एक बड़ा चुनाव आ रहा है 2024 का चुनाव। और कर्नाटक में आज किस तरह से 2024 का ट्रेलर निकलेगा, ट्रेलर जारी होगा, इस पर सबकी निगाहें थी। कर्नाटक में आज कौन-कौन पहुँचता है, इस पर सबकी निगाहें थी। कौन-कौन कर्नाटक के अंदर पहुँचा और कर्नाटक से कांग्रेस को कितनी संजीवनी मिल पाई है, कांग्रेस को कर्नाटक से कितनी ताकत मिल पाई है, इन सारी चीजों पर बात करेंगे। बात यह भी करेंगे कि कौन-कौन पहुँचा और बात जो है यह भी करेंगे कि 2018 में कौन पहुँचा था और 2019 में, 2023 के अंदर अब कौन नहीं पहुँचा है। बात यह भी होगी और बात यह भी होगी कि कर्नाटक के अंदर कांग्रेस ने अपनी पाँचों गारंटियों को लागू कर दिया तो बीजेपी का इस पर जो है वो क्या जवाब आया है। और बात फिर यह भी होगी कि ये दो तस्वीरें अलग-अलग तस्वीरें मैंने क्यों यहां पर लगाई, इसका मकसद क्या है और कर्नाटक से जो लहर निकली है, जो हवा निकली है, एक तस्वीर ये भी है और ये तस्वीर जो है वो आगे कांग्रेस को क्या कुछ समझाती है उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले कर्नाटक की इन तस्वीरों पर बात करते हैं। कांग्रेस ने अपने ऑफिशियली ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया और लिखा कि हम यहां पर यूनाइटेड हैं, एक साथ खड़े हैं। और यहां पर तमाम अलग-अलग विपक्षी पार्टियों के नेता जो पहुँचे थे, सीताराम येचुरी, शरद पवार, महबूबा मुफ्ती, डी राजा, नीतीश कुमार, इनकी फोटो लगाई है और ऊपर फोटो लगी है ये वाली, ये वाली फोटो लगी है। कमल हासन इसमें पहुँचे, दक्षिण के सुपरस्टार, वो यहाँ पर पहुँचे और कमल हासन का एक इंटरव्यू भी हुआ था राहुल गांधी के साथ में, आपको वो भी याद होगा। और एम के स्टालिन जो हैं वो भी तमिलनाडु के मुख्यमंत्री, वो भी पहुँचे। तो तस्वीरें क्या कुछ कहती है, तेजस्वी यादव जो हैं वो पहुँचे हैं, झारखंड से पहुँचे हैं, हेमंत सोरेन झारखंड के मुख्यमंत्री वो पहुँचे हैं। तो तस्वीरें क्या कुछ कहती हैं और किस तरह से जो है वो महाविकास आघाड़ी ने जो है वो अपने ऑफिशियली ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया है और इसमें पवार साहब और रागा और लव का जो है वो सिंबल यहां पर जो है वो इमोजी लगाया हार्ट का। अब तस्वीर जो है वो 2018 के साथ में कंपैरिजन करके देखिए, 2018 के अंदर ये तस्वीर थी। 2018 में विपक्षी एकता में सोनिया, मायावती, अखिलेश, और अब जो है 2019 की, ये 2023 की बात करेंगे तो 2023 के अंदर नौ बड़ी पार्टियाँ हैं जिसमें उनके नेता पहुँचे हैं। PDP, JDU, Tejashwi, RJD, left, DMK, NCP, Farooq Abdullah और कमल हासन, ये नौ बड़ी पार्टियों के नेता पहुँचे हैं। अब आप कहेंगे कि ये तो मामला तो उल्टा हुआ है, 2024 की बात क्या कर रहे हो? यहाँ पर तो इस तस्वीर के अंदर देखिए मायावती दिख रही थी, मायावती नहीं है। इस तस्वीर के अंदर अखिलेश यादव दिख रहे थे, अखिलेश यादव नहीं है। कुमार स्वामी दिख रहे थे, कुमार स्वामी नहीं है। और अजीत पवार के ये जो है चौधरी अजीत सिंह, ये जो है वो चले गए हैं, इनका देहांत हो गया है। तो तस्वीर में अगर दोनों को कंपैरिजन करें तो तस्वीर तो हल्की हो गई। तो 2024 की तो फिर क्या बात करेंगे 2024 की हवा निकल गई। आप समझने की कोशिश कीजिए, कर्नाटक ने कैसे जो है कांग्रेस को बदला है। अब कांग्रेस को लग रहा है कि वो मजबूत है और कर्नाटक में जिस तरह से चौंतीस सालों में अभी तक जो नहीं हुआ था उससे ज्यादा सीटें मिली है। अब कांग्रेस अपने आप को ज्यादा मजबूत करना चाह रही है। ऐसी कई पार्टियां थी, आम आदमी पार्टी है, बीजेडी है, जिनको नोता तक नहीं भेजा गया, केरल की लेफ्ट पार्टी को नोता तक नहीं भेजा गया। तो ये कई सारा जो है वो संदेश कांग्रेस पार्टी यहां पर देना चाह रही है। यहां पर लेफ्ट के नेता जो है वो पहुंचे हैं, सीताराम येचुरी और जो है डी राजा, लेकिन केरल के अंदर जो है वो लेफ्ट की सरकार को नेता नहीं भेजा गया, केरल के मुख्यमंत्री को नेता नहीं भेजा गया। तो कांग्रेस जो है वो 2024 के लिए अब कर्नाटक के जो नतीजे आए हैं उससे ये देख रही कि हम अपने आप में ज्यादा सक्षम हैं, और बजाय इसके कि जो है वो सारे चेहरे इसमें तस्वीर में शामिल किए जाएं और 2018 वाली उस याद को, उस फोटो को जो है दिखाया जाए कि देखिए तब इतने 18 चेहरे थे, 18 पार्टियां थी, अब इतने थे, उसके बजाय हम ये दिखाएं कि बड़े चेहरे कौन से हमारे पास में, और बड़े चेहरों को जो है वो केवल यहां पर रखा जाए और अब जो है उस तरह की तस्वीर ना हो। एक चीज और देखिए आप, इससे भी आपको तस्वीर काफी कुछ क्लियर होगी। सोनिया गांधी जो है उन्होंने कहा कि मैं कर्नाटक के लोगों का धन्यवाद करती हूं जिन्होंने कांग्रेस के पक्ष में जनादेश दिया। यह जनादेश बंटवारे भ्रष्टाचार की राजनीति के खिलाफ है। कांग्रेस सरकार अपने वादों को पूरा करेगी। यूपीए की अध्यक्ष सोनिया गांधी, यूपीए की अध्यक्ष। तो ये सोनिया गांधी का संदेश है, लेकिन ये संदेश वीडियो संदेश है। सोनिया गांधी भी आज यहां पर नहीं आई, समझ रहे हैं? तस्वीर को समझने की कोशिश कीजिए। दरअसल इसका राज सोनिया गांधी जी जो आज यहां पर क्यों नहीं पहुंची आपको यहां पर मिलेगा। ये दो तस्वीरें मैं आपको दिखाता हूं। चर्चा इस तस्वीर की आज ज्यादा रही, इस तस्वीर की चर्चा ज्यादा रही जिसमें यहां पर आपको सिद्धरामैया दिख रहे हैं, डीके शिवकुमार और राहुल गांधी दिख रहे हैं। चर्चा इस तस्वीर की रही, लेकिन मुझे यह तस्वीर नहीं, मुझे इस तस्वीर के अंदर ज्यादा इंटरेस्ट दिखा। यह भी तीन व्यक्तियों की तस्वीर है, यह भी तीन व्यक्तियों की तस्वीर है, वही सामने भीड़ है और यहां पर भी सामने भीड़ है, लेकिन यह तस्वीर 2024 के लिए मुझे ज्यादा इंपॉर्टेंट लगी, इसलिए मैंने इस तस्वीर को रखा है। इस तस्वीर में प्रियंका गांधी है, इस तस्वीर में मल्लिकार्जुन खड़गे हैं और इस तस्वीर में राहुल गांधी है। और इसीलिए सोनिया गांधी जो है वो नहीं आई, क्योंकि सोनिया गांधी अगर आती तो इस तस्वीर में फिर राहुल, मल्लिकार्जुन खड़गे और सोनिया गांधी होती।
और इसीलिए अब नई लीडरशिप के तहत प्रियंका गांधी को उनके भी सिर पर जो है वो कर्नाटक की जीत का सेहरा रहे और प्रियंका को भी लोग अब मजबूती से देखें भी और प्रियंका भी मजबूती से चुनाव लड़े भी। अगर यहाँ पर जो है वो सोनिया गांधी आती तो फिर जो है वो सोनिया गांधी यहाँ पर होती, प्रियंका गांधी नहीं होती। और इसीलिए मैंने कहा, मैंने इस तस्वीर को जो है वो रखा और इस तस्वीर को मैं ज्यादा इंपॉर्टेंट मानता हूँ बजाय इसके, क्योंकि ये कर्नाटक की तस्वीर है और कर्नाटक आज यहाँ तक था और अब यहाँ से कर्नाटक का जो है वो नाटक खत्म हो गया। अब कोई इसमें गुंजाइश बची नहीं, क्योंकि 2018 वाला मामला ऑपरेशन लोटस अब संभव नहीं है, ना के बरोबर। हालाँकि राजनीति में कुछ भी हो जाता है, लेकिन अब देखिए यहाँ पर कर्नाटक में आज जो है राहुल गांधी ने अपने भाषण में कहा, वो खबर मैंने आपको दिखाई, उन्होंने पहली ही कैबिनेट के अंदर सीएम सिद्धरामैया ने जाँच, सीएम सिद्धरामैया ने जो है वो आदेश दे दिए हैं कि पाँचों जो हमारी गारंटी उनको लागू किया जाए और इसके लिए पचास हजार करोड़ रुपए जो है उसको हर साल अपने बजट के अंदर एक्स्ट्रा डालने पड़ेंगे कांग्रेस को। अब इसको लेकर के बीजेपी की जो है प्रतिक्रिया सामने आई और बीजेपी कह रही है कि ये जो घोषणा की है कांग्रेस के द्वारा, जो घोषणा की गई थी और पहली बैठक में जो घोषणा, पहली बैठक के बाद में की गई घोषणाओं में काफी अंतर है। जनता ने काफी घोषणाओं को और तत्कालीन अब जो लागू की गई है उन दोनों में बहुत ज्यादा अंतर है। लोग निराश है, मुझे नहीं लगता कि उन्होंने अपना फैसला ईमानदारी से किया। ये जो है वो कर्नाटक में बीजेपी के पूर्व मुख्यमंत्री अब हो गए हैं बसवराज बोम्मई का जो है वो उनकी तरफ से प्रतिक्रिया सामने आई। लेकिन इस ट्वीट में आप देखेंगे तो मैंने दोनों पक्ष रखे हैं यहाँ पर। इस ट्वीट में कहीं स्पेसिफिक उन्होंने कुछ बोला हो ये नजर नहीं आता। गोल मोल एक विपक्ष का काम ही होता है। विपक्ष में नए नए आए तो बिल्कुल आज ही झंडा तो नहीं गाड़ देंगे ये भी कि चलिए हम भी कांग्रेस का झंडा बुलंद कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है बोलना ही बोलना है। लेकिन कुछ भी जो है वो ऐसा नहीं दिखा कि 200 यूनिट बिजली की बात थी तो 200 यूनिट की जो है अब 150 क्यों किया है, अब 100 क्यों किया है। 3000 बेरोजगार भत्ता की बात थी तो 3000 बेरोजगार भत्ता की जो है हजार रुपए क्यों किया है। तो स्पेसिफिक ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि कांग्रेस ने जो वादे किए थे पाँचों के पाँचों ऐसे कैसे उनको पूरा कर दिया, आज अपनी कैबिनेट के अंदर आदेश दे दिया। अब लेकिन कांग्रेस के सामने, राहुल गांधी के सामने एक और बड़ी चुनौती है और मुझे लगता है इस पर बात करनी जरूरी है। यह चुनौती है और इससे जो है वो कैसे निपटेंगे, और यहीं से 2024 का रास्ता भी निकलेगा। अगर कांग्रेस को यह मजबूती जो दिखाई कर्नाटक के अंदर वो आगे भी दिखानी पड़ेगी। इस तस्वीर में क्या है? इस तस्वीर में डीके शिवकुमार है, इस तस्वीर में सिद्धरामैया है, इसमें राहुल गांधी है और इसमें प्रियंका गांधी है। अब जो समझने वाली बात है वो ये है कि जिस तरह से कर्नाटक को लेकर के छह दिन के बाद आज सरकार बनी है, तेरह तारीख को जो नतीजा है उसके बाद में आज बीस तारीख को शपथ हुई है, छह दिन लग गए। अब सिद्धारमैया को लेकर के और यहां पर डीके शिवकुमार को लेकर के जो कहानियां चलाई गई, फिर उसके बाद में कहा गया कि तीस तीस महीने का जो है वो सरकार बनेगी दोनों की, कई सारी बातें हुई। फिर ये कहे, कहा गया कि ये डिप्टी सीएम बनना चाहते हैं, नहीं बनना चाहते हैं, दो डिप्टी सीएम होंगे, ये चाहते हैं कि अकेले रहे, बहुत सारी बातें हुई। लेकिन आखिरकार प्रियंका गांधी ने और यहां पर राहुल गांधी ने, इन दोनों ने इन दोनों को एक करा दिया। अब कांग्रेस को जो है यही काम करना भी पड़ेगा, यही जो है वो मजबूताई दिखानी भी पड़ेगी कि आपको जो है जो स्टेट के अंदर जो लड़ाई होती है, स्टेट के अंदर जो है वो नेता ऐठ करके बैठ जाते हैं, राजस्थान का झगड़ा खत्म करना पड़ेगा। वरना ऐसा भी हो सकता है कि कर्नाटक आया और राजस्थान गया, यह भी हो सकता है। मैं कोई जो है वो लाग लपेट नहीं रखता हूं, बगैर लाग लपेट के सीधी बात कहनी चाहिए और बगैर लाग लपेट के सीधी बात ही लोगों को समझ में आती है। और अगर आप लाग लपेट के साथ में, चाटुकारिता के साथ में बात को कहेंगे तो लोग उसको पकड़ते भी हैं। तो जाहिर सी बात है, अब यहां पर जो है कर्नाटक तो खत्म हो गया, लेकिन राहुल के सामने अब चुनौती यही है कि कैसे जो है वो अशोक गहलोत और उसके साथ सचिन पायलट, उनका झगड़ा खत्म कर पाएंगे या सचिन पायलट अपनी नई पार्टी का झंडा जो है बुलंद कर देंगे, यह भी आप याद रखिएगा। तो बहरहाल यहां से 2024 के लिए आज शंखनाद तो हो रहा है, आज बिगुल तो फूका जा रहा है, ताकत भी इसमें दिखाई दे रही है। 2018 के मुकाबले तस्वीर भी अलग है। 2018 में एक सरकार जो उस वक्त में थी वो उस तरह की सरकार नहीं थी, तीसरी पार्टी के नेता को जो है सीएम बनाया हुआ था, जाहिर सी बात है उस सरकार में वैसे ही तालमेल नहीं था। लेकिन अब एक सरकार है, मजबूत सरकार है। अब ये सरकार कहां तक जो है वो कारगर रहेगी, ये सबसे बड़ा सवाल है। तो बहरहाल क्या आपको लगता है कि 2024 के लिए कांग्रेस यहां पर जो बिगुल फूक रही है, कर्नाटक ने उसमें नई जान डाल दी है क्या? और क्या वाकई कांग्रेस जो है वो कर्नाटक में जिस तरह से जीत की शुरुआत की है, जिस तरह से ताबड़तोड़ यहां पर बैटिंग की है, क्या इसको आगे आने वाले चुनाव में छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, तेलंगाना यहां पर भी जारी रख पाएगी? आप क्या सोचते हैं? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाइए ताकि जैसी कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।